memory write cycle timing diagram इसमें भी रीड की तरह टोटल 4 clock pulses होंगे T1 से T4 के बीच में ही यह perform करें same वही अब अगर हमें कोई भी read करवाना है तब भी address latch enable पर use करते हैं write करवाएंगे तब भी address latch enable पर use करेंगे लेकिन difference इतना है कि जब memory read करवाएंगे तो address latch enable T1 में high होगी यानि इतनी duration में high होती है लेकिन जब write कराते हैं तो पहले ही हाई हो जाती है और T1 तक रहती है यानि address latch enable हार एक वीडियो में मैं ही शो करेंगे address latch enable यह शो करता है कि available address हमारी busses में address busses में आ चुका है आ गया है जिससे कि हमने read या write का जो पही हमने function perform करवाना है वह करवाएंगे अब हम write function perform करवा रहें स्टेटस S0 से S2 यह active रहेंगे T2 तक यह ऐसे ही रहने चाहिए ठीक है यह इस तरह ही रहते हैं और T3 से यहां पर T3 से 4 के बीश तक इन active रहते हैं फिर active हो जाते हैं नेक्स्ट है address स्टेटस सेम वही condition address status के साथ है स्टेटस स्टेटस से स्टेटस से स्टेटस को शूर करें यह address status आपसे मिल के function perform करवाते हैं कि स्टेटस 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 से सम जीरो है हाई है तो किस सरा से function perform करवाता है यह पिन डाग्राम में किया था तो यह आपस में एक दूसरे से connect करके function करवाते हैं हमने memory write का function perform करने हैं और T4 यहां पर आने बद वह float हो जाता है address or data एड्रेस और डाटा को पकर्णेक्टिक है, A0-A15, A0-A15 हमारा अड्रेस तक चो करेगा, और उसके बात जैसे ही ऐड्रेस मिल जायेगा, तो हमें डाता भी मिल जाएगा, एड्रेस से जो कि होगा D0-D15 तक, यह हमारा अड्रेस और डाटा शोग करेगा, और यह T1 duration में तो address रहेगा और T2 से T4 तक हमारा data हो रहेगा data buses में data out होगा अब इसमें एक सबसे important चीज है AMWC AIOWC अब यह चीज क्या है यह हमने अपने पिछले topic में नहीं किया अब यह है क्या यह है advanced memory right command advanced input output right command लेकिन हमने यह जरूर किया था memory right command input output right command हमने यह जरूर किया था हम आज कल पहले तो हम memory right command यह दो लेकिन अब एडवांस में राइट कमांड और अडवांस इंपुट आपकूर राइट कमांड का यूज करने लग रहा हैं ऐसा क्यों ऐसा इसलिए क्योंकि एक कमांड यह तो आपको नाम सी पता लगे रहा है कि तकांड पर फॉर्म हो रहा है ये कैसे पता लगेगा क्योंकि data आ गया है हम memory write कर रहे हैं तो obviously कि memory से data out हो रहा है write function पर form हो रहा है address से data आया वो write होगा लेकिन advanced memory write command और memory write command में ये difference है कि जो advanced memory write command है वो एक pulse पहले ही हमें signal provide कर देती है कि data आ गया है और memory write command है कि वो एक pulse बाद में बताती है कि जो माद data है वो out हो गया है सिर्फ pulse का difference है वो ये जो advanced memory write होगी वो एक pulse पहले ही low हो जाएगी लेकिन ये एक pulse बाद में लोग होगी memory write command ठीक है ना बाकि ये चीज दोनों सेम ही है इसमें कोई difference नहीं है सिर्फ signal का difference है ये एक pulse पहले ही active हो जाता है जो लोग हो जाता है जो शोग कर देता data के साथ ही लेकिन data आने के एक pulse बाद लोग हो जाया है जो शुक्रता है कि data out हो रहा है ठीक है ना इसलिए इन दोनों में confusion दोनों एक ही चीज है क्योंकि हमने memory write command और input output write command की थी लेकिन advance memory write command और advance input output write command नहीं की थी नेक्स्ट है data transmission receiver data transmit हो रहा है तो ये क्या रहेगा हाई रहेगा memory write हो रहा है next data enable DEM यहां से क्या होगा जब data आएगा out होगा तो उससे पहले data enable हो जाएगा तो ये low हो जाएगा ये शुक्रता आगया है और ये T2 पे low हो जाता है इस point पे और T3 तक low रहता है दो cycles के बीच में ये रहता है तो रहता है तो रहता है data enable हो गया out हो रहा है ये होगी memory write cycle planning diagram thank you thank you for watching this video आप और वीडियो के लिए हमारे चैनल learn and grow पे subscribe कर सकते हैं thank you